Hello everyone, welcome to Brahmi Academy. स्वागत है आपका मध्य प्रदेश की इस महासीरीज में, जहां हमारा टारगेट है पचास हजार एमसीक्यूज। एमसीक्यूज के फॉर्म में हम हर एक यूनिट कवर करेंगे, हर एक टॉपिक कवर करेंगे। अभी हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के हर एक डायमेंशन को हम कवर करते चल रहे हैं। Current affair, polity, history, economy, art and culture, सारी चीजें हम एमसीक्यू के फॉर्म में देख रहे हैं। और मैं आपको trick के माध्यम से सारी चीजें याद भी करवा रही हूँ, तो बस आपको शांति से लास्ट तक पूरा वीडियो देखना है और trick के माध्यम से सारी चीजें समझ, समझते चलनी है। याद रखिएगा, आपको लास्ट में एक रिवीजन जरूर करना है जिससे आपको ये सारी चीजें लॉन्ग टाइम तक याद रहे। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है नीति आयोग द्वारा जारी एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2021 में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? What is the position of Madhya Pradesh in the export preparedness index 2021 released by the NITI Aayog? ये क्वेश्चन आपका जो यूनिट 10 है कमीशन वाला, वहां पे नीति आयोग के लिए पूछा जा सकता है या फिर मध्य प्रदेश के लिए भी पूछा जा सकता है। तो प्रीलिम्स में वैसे भी आप जब पेपर देखेंगे तो यूनिट तो लिखी नहीं रहेगी, ये क्वेश्चन लेकिन बहुत जरूरी है दोनों के हिसाब से। तो याद रखिए, नीति आयोग सबसे पहले तो नीति आयोग जारी करता है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, मतलब हम निर्यात की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। याद रखिए ये निर्यात की बात कर रहे हैं तो निर्यात सूचकांक से रिलेटेड हो गया आपका। 2021 में हमें बताना है मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है। याद रखिएगा मध्य प्रदेश का स्थान है पांचवा। हम एमपी की रैंक की बात कर रहे हैं, एमपी की रैंक कितनी है? फिफ्थ। अगर 2020 की बात करें तो 2020 में कितनी रैंक थी? ट्वेल्थ, बारहवीं रैंक थी। अब हम मतलब मध्य प्रदेश ने अच्छा काम किया है और सात जो आपकी रैंक है छलांग मार के पहुंच गया है पांचवें नंबर पे, ठीक है। तो याद रखिएगा नीति आयोग द्वारा जारी होते हैं। हम इसमें चेक क्या करते हैं, मतलब एक्सपोर्ट, आपका जो एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स है ये चेक करता है कि आपका जो एक्सपोर्ट इन्वायरमेंट है वो कैसा है, ठीक है। एक्सपोर्ट इन्वायरमेंट कैसा है, फिर पॉलिसीज कैसी बन रही हैं, ठीक है, उसके लिए जो इकोसिस्टम है, इकोसिस्टम वो कैसा है, तो ये सारी चीजें हम चेक कर रहे हैं एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स के अंदर, ठीक है। इंडेक्स मतलब आपका सूचकांक, ये निर्यात सूचकांक है आपका। तो इसमें अगर ये तो आपने याद कर लिया मध्य प्रदेश की रैंक कितनी है, ठीक है। फिर आपको याद क्या करना है कि फर्स्ट रैंक पे कौन है, फर्स्ट रैंक पे कौन है। तो याद रखिएगा एक्सपोर्ट करने में, निर्यात करने में, जैसे आपका ये हो गया एम, अ, इंडिया का मैप, ठीक है, तो आप जब देखेंगे इंडिया के मैप में तो एक्सपोर्ट करने में कौन सा जो है स्थान, मतलब कौन सा राज्य टॉप पे आएंगे, जो कि समुद्र के पास लगे होंगे, मतलब जिसमें क्या होगा, कोस्टल बाउंड्री होगी, आपका तटीय क्षेत्र होगा, वो होगा, वो आसानी से क्या करेंगे, अपना माल जो है पहुंचाएंगे कहाँ पे, समुद्र के पास, और उनका आराम से चला जाएगा। नीति भी अच्छी अच्छी बनाएंगे। तो ये मैं रिलेट करने के लिए कह रही हूँ कि याद रखने के लिए आप याद रखिएगा कि एक्सपोर्ट मतलब निर्यात कौन से ज्यादा राज्य अच्छे से कर सकते हैं, जो आपके समुद्र से लगे हुए हैं, ठीक है, कोस्टल बाउंड्रीज जिनकी हैं। तो फर्स्ट रैंक आपका किसका आया है, तमिलनाडु का, ठीक है। तो याद रखिएगा ये आपका तमिलनाडु, तमिलनाडु की है फर्स्ट रैंक। और फिर सेकेंड रैंक किसकी है, सेकेंड रैंक है महाराष्ट्र की, ठीक है, सेकेंड रैंक है महाराष्ट्र की। तो देखिए आपके कोस्टल वाले जितने हैं वो फर्स्ट रैंक पे आया तमिलनाडु, सेकेंड रैंक पे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश हमारा पांचवी रैंक पे है, ठीक है। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश पांचवी रैंक पे 2021 में, 2020 में बेचारा बारहवीं रैंक पे था, ठीक है। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश अब पहुंच गया है पांचवी रैंक पे, ठीक है, पंच मार के बिल्कुल पांचवी रैंक पे पहुंच गया है मध्य प्रदेश। उसके अलावा पहली रैंक पे है आपका तमिलनाडु, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस मुख्यमंत्री ने अपने मुख्यमंत्री पद के लिए लोकसभा की सदस्यता से त्याग पत्र दिया था? Which of the following chief minister of Madhya Pradesh has had resigned from the membership of Lok Sabha? तो इसमें आप याद रखिएगा कि ऐसे ये क्वेश्चन आपका किससे रिलेटेड है, चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री से रिलेटेड है, ठीक है। तो अर्जुन सिंह, दिग्विजय सिंह, मोतीलाल वोरा, शिवराज सिंह। तो किसने अपने जो लोकसभा की सदस्यता थी उससे दिया था त्यागपत्र, ठीक है, लोकसभा की सदस्यता से त्यागपत्र देके मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे। कौन थे ये? ये थे दिग्विजय सिंह, ठीक है। दिग्विजय सिंह कब बने थे? 1993 में। तो 1993 में इन्होंने त्यागपत्र दिया लोकसभा की सदस्यता से, और फिर किसको ज्वाइन किया? मध्य प्रदेश को, और फिर बने मुख्यमंत्री, याद रखिएगा, ठीक है। 1993 दिग्विजय सिंह पहली बार बनते हैं मुख्यमंत्री और वो लोकसभा की सदस्यता त्याग कर आते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। 1993 से ये फिर 1998 तक जाएंगे, फिर इसके बाद फिर 1998 में जीतकर 2003 तक जाएंगे, ठीक है। तो ये इनका दो कार्यकाल था, इसके साथ साथ इनके साथ दो उप मुख्यमंत्री भी थे, तो आने वाले क्वेश्चन में हम वो भी देखेंगे। अभी याद रखिएगा दिग्विजय सिंह ने क्या किया था, सदस्यता त्यागी थी लोकसभा की, ठीक है। आगे देखते हैं, किस शासक द्वारा बाजना मठ मंदिर की स्थापना की गई थी? By which ruler was the Bajna Math temple establish, ठीक है। संग्राम शाह, मधुकर शाह, दुर्गावती, रतन शाह। तो याद रखिएगा ये आपका जो बाजना मठ है ये रिलेटेड है संग्राम शाह से, ठीक है। संग्राम शाह आपके कौन हो गए? गोंड राजा, सबसे प्रतापी पहले गोंड राजा माने जाते हैं, ठीक है, गोंड शासक। और इनको क्या बोलते हैं, इनको याद रखिएगा बाजना मठ आपको मिलेगा कहाँ? जबलपुर में, ठीक है, जबलपुर। इसके अलावा संग्राम शाह ने संग्राम सागर भी बनवाया था, संग्राम सागर। ये भी कहाँ मिलेगा आपको? ये भी मिलेगा आपको जबलपुर में। तो संग्राम शाह जी ने बाजना मठ बनवाया, मंदिर जबलपुर में, उसके अलावा संग्राम सागर तालाब बनवाया, वो भी कहाँ पे? जबलपुर में, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा इनको बोलते थे बावन गढ़ाधिपति। क्यों? क्योंकि इनके अंडर में उस टाइम पे गोंड राजा जब थे ये, तो उनके अंडर में क्या आते थे? बावन गढ़ आते थे। याद रखिएगा बावन फोर्ट्स जो हैं आपके, बावन गढ़ या बावन दुर्ग जिनको बोलते हैं, तो बावन गढ़ जो थे वो किसके अंडर में थे? संग्राम शाह जी के अंदर। तो इसीलिए इनको बावन गढ़ाधिपति भी बोलते थे, ठीक है, याद रखिएगा। ये आपके संग्राम शाह जी से रिलेटेड हो गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, किस राज्य ने वायु प्रदूषण और पर्यावरण सुधार के लिए ग्रीन सिटी इंडेक्स की शुरुआत की है? Which state has launched Green City Index for air pollution and environment improvement? तो यहाँ पे ग्रीन सिटी इंडेक्स की बात कर रहे हैं, ये आपका दूसरा सूचकांक आ गया, वायु प्रदूषण और पर्यावरण सुधार के लिए ग्रीन सिटी इंडेक्स, ठीक है। याद रखिएगा मध्य प्रदेश, अब यहाँ पे आपको दिखेगा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश आपका पहला स्टेट है, पहला राज्य है जिसने वायु प्रदूषण और पर्यावरण सुधार के लिए क्या स्टार्ट किया है? ग्रीन सिटी इंडेक्स। इसमें क्या करेगा? इसमें जो 16 नगर निगम हैं, अब 17 हो गए हैं, ये पहले लॉन्च हुआ था, तो 16 नगर निगम जो है मध्य प्रदेश के, वहां पे एयर क्वालिटी अलग-अलग, मतलब जो इंडेक्सेस में आपके अलग-अलग टॉपिक हैं उनके बेस पे क्या दी जाएगी? रैंकिंग दी जाएगी, रैंकिंग दी जाएगी और टोटल 100 नंबर में से मार्क्स दिए जाएंगे, है ना, अलग-अलग नगर निगमों को, कि वो वायु प्रदूषण के लिए कितना कर रहे हैं। जैसे वायु प्रदूषण का हो गया आपका एयर क्वालिटी, एयर क्वालिटी के लिए क्या काम कर रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा जैसे आपका नवीकरणीय ऊर्जा है, जो रिन्यूएबल एनर्जी है, उसके लिए क्या कर रहे हैं, नवीकरणीय, नवीकरणीय ऊर्जा, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए क्या कर रहे हैं, ठीक है, वायु प्रदूषण के लिए क्या कर रहे हैं, पर्यावरण सुधार में जितनी भी चीजें हैं। उसके अलावा आपका जो सिटी पार्क है, क्योंकि सिटी पार्क ही क्या करता है, बहुत ज्यादा यहाँ पे ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा, सिटी पार्क हो गया, फिर अर्बन, अर्बन फॉरेस्ट, इन सबको हम देखेंगे, मतलब इन सब की क्या करेंगे, इन सबको उठा के हम रैंकिंग करेंगे अलग-अलग नगर निगमों की, उसके हिसाब से फिर हम क्या निकालेंगे, ग्रीन सिटी इंडेक्स निकालेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश पहला ऐसा स्टेट है पूरे भारत में जिसने खुद का ग्रीन सिटी इंडेक्स जारी किया है, जिससे वो अपने अलग-अलग नगर निगमों को क्या करेगा, रैंकिंग देगा, कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है, पहले किसने अच्छा परफॉर्म किया था। तो ये कर रहा है अपना मध्य प्रदेश, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, चित्तौड़गढ़ में त्रिभुवन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? Who built Tribhuvan temple in Chittorgarh? Raja Mansingh, Maharana Pratap, Raja Bhoj, Bahadur Shah. याद रखिएगा आपका त्रिभुवन मंदिर जो है राजा भोज से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये हो गया राजा भोज, भोज का हो गया त्रिभुवन मंदिर। त्रिभुवन मंदिर मिलेगा कहाँ पे आपके? चित्तौड़गढ़ में, ठीक है। तो पड़ोस में जाके, धार वाले इलाके में थे, फिर पड़ोस में गया चित्तौड़गढ़ में, वहां पे उन्होंने त्रिभुवन मंदिर बनवाया। तो याद रखिएगा ये रिलेटेड है किससे? राजा भोज से रिलेटेड है, ठीक है। राजा भोज वैसे भी फेवरेट टॉपिक है mppsc का, तो ये याद रखिएगा। इसके अलावा राजा भोज का क्या मिलेगा आपको? एक मिलेगा भोजशाला, ये हम देख चुके हैं भोजशाला पहले क्वेश्चन में, ये है धार में, ठीक है। इन्होंने बहुत सारी बुक्स भी लिखी हैं, किताबें। ये मतलब हर साइंस में इंटरेस्टेड थे, एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्टेड थे, ठीक है। उसके अलावा जो मतलब आप हिस्ट्री हो गया, हर चीज में ये इंटरेस्टेड थे। उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी हैं, जैसे हो गया आपका समरंगन सूत्राधार, भोज प्रबंधनम, ठीक है, फिर सरस्वती कंठाभरण। याद रखिएगा ये कुछ मेन मेन है आपकी बुक्स इनकी, राजा भोज जी की। इसके अलावा इन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी थी। इनके टाइम पे बहुत सारा जो विद्वान थे वो भी इनके दरबार में होते थे। तो याद रखिएगा ये सारी चीजें आपकी राजा भोज से रिलेटेड हैं। इसके अलावा भोजताल तो हो ही गया, ठीक है, भोजताल हो गया। इसके अलावा भोजपुर का जो मंदिर है वो हो गया, शिव मंदिर, ठीक है, भोजपुर का मंदिर। तो ये सारी चीजें किससे रिलेटेड हो गई? राजा भोज से रिलेटेड, ठीक है। बहुत ही प्रतापी राजा थे, थे किस वंश ये भी याद रखिएगा, है ना। डायनेस्टी कौन सी थी इनकी? तो ये थी परमार, परमार शासक थे ये, ठीक है, परमार शासक थे। तो याद रखिएगा परमार शासक राजा भोज, भोजताल, भोजपुर मंदिर, भोजशाला धार में, त्रिभुवन मंदिर चित्तौड़गढ़, बहुत सारी बुक्स लिखी थी, समरंगन सूत्राधार, भोज प्रबंधनम, सरस्वती कंठाभरण, ठीक है। तो ये सारी चीजें रिलेट हो गई आपकी राजा भोज से रिलेटेड। चलिए आगे देखते हैं। गुड गवर्नेंस, राष्ट्रीय गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में ग्रुप बी में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? Which state rank first in group B in the national good governance index 2021? अच्छा, जब मैं कोई भी आपको इंडेक्स पढ़ा रही हूँ या करंट से रिलेटेड कोई भी टॉपिक पढ़ा रही हूँ या किसी और चीज से रिलेटेड कोई भी टॉपिक पढ़ा रही हूँ, तो आपके दिमाग में ये जरूर आना चाहिए कि ये इंपॉर्टेंट है या नहीं। ऐसे क्वेश्चन आते भी हैं, मतलब जरूरी नहीं है कि टीचर जो भी पढ़ा रहा है आप बस पढ़ते जाइए। एज अ स्टूडेंट आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि ये सब जरूरी है भी कि नहीं। तो पता कैसे चलेगा कि ये आता है ऐसे क्वेश्चन की नहीं? सबसे बेस्ट तरीका, सबसे पहले तो आप उठाएंगे क्या, सिलेबस। सिलेबस में कहीं लिखा है कि नहीं, तो सिलेबस में आपका पार्ट है करंट अफेयर का, जो जो आपकी महत्वपूर्ण घटनाएं हैं।
अब महत्वपूर्ण घटनाएं कौन माने हम, मतलब इतनी सारी घटनाएं हैं हमारे लिए तो महत्वपूर्ण कुछ भी हो सकता है। पीएससी के लिए कौन सा महत्वपूर्ण है ये कैसे पता चलेगा, तो फिर उसके लिए उठाएंगे आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स। इसीलिए आपने नोटिस किया होगा मैं हर एक क्वेश्चन में बताती हूँ ये प्रीवियस ईयर में आ चुका है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, जिससे आपको ये पता चले कि ऐसे क्वेश्चन ही आते हैं, ठीक है। वैरायटी मतलब 2000 अगर आप 22 से चालू करेंगे और उधर 2014 तक जाएंगे तो आप देखेंगे कि ऐसे ही क्वेश्चन आते रहे हैं, तो पूरे चांसेस बनते हैं कि फिर वही क्वेश्चन आ सकता है। इंडेक्स के क्वेश्चन जो आपके फेमस फेमस इंडेक्सेस होते हैं उनके क्वेश्चन आते रहे हैं, इसलिए मैं आपको इंडेक्स बता रही हूँ। मध्य प्रदेश की कौन सी रैंकिंग है, इंपॉर्टेंट हो ही जाता है क्योंकि मध्य प्रदेश ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मध्य प्रदेश की रैंकिंग के साथ बता रहे हैं। और फर्स्ट रैंकिंग किसकी है ये भी बता रहे हैं। इसके पहले हम अभी यहाँ पे हम गुड गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। गुड गवर्नेंस मतलब अच्छा हमारा सुशासन की बात कर रहे हैं, ठीक है। सुशासन, शासन अच्छा होना चाहिए। तो गुड गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, इसमें क्या है, ग्रुप बी में किस ग्रुप बी में किस स्टेट को फर्स्ट रैंकिंग मिली है, ठीक है। हम बात कर रहे हैं किसकी, फर्स्ट रैंक की, तो किसको मिली है, याद रखिएगा अपने मध्य प्रदेश को मिली है। मध्य प्रदेश में कम से कम किसी चीज में तो टॉप कर रहा है, तो याद रखिएगा ये ग्रुप बी में है, है ना। इसके अलावा आपको ग्रुप ए भी मिलेगा। ग्रुप ए अलग अलग ग्रुप में था, तो ग्रुप ए में जो फर्स्ट आया है वो है आपका गुजरात, और जो ग्रुप बी है, ग्रुप बी में आया है आपका मध्य प्रदेश। याद रखिएगा ये आपकी राष्ट्रीय गुड गवर्नेंस इंडेक्स है 2021। गुड गवर्नेंस इंडेक्स आपकी मंत्रालय केंद्र सरकार ने निकाली है ना, नीति आयोग की नहीं आई है, ये केंद्र सरकार की है। 2021 में है ग्रुप बी में मध्य प्रदेश, ग्रुप ए में गुजरात, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से मध्य प्रदेश के किस मुख्यमंत्री को दैनिक नई दुनिया भोपाल द्वारा जनमत संग्रह के आधार पर उन्नीस सौ इक्यानवे में वर्ष श्री की उपाधि दी गई थी? Which of the following chief minister of Madhya Pradesh was given the title of Varsha Shri in 1991 on the basis of referendum by Dainik Nai Duniya Bhopal? ठीक है, दैनिक नई दुनिया ने रेफरेंडम करवाया था जनमत संग्रह, उसके हिसाब से फिर निकला था कि किस मुख्यमंत्री को वर्ष, आपके किस चीफ मिनिस्टर को वर्ष दो हज़ार नाइनटीन नाइनटी वन में वर्ष श्री मिला था, ठीक है। उस टाइम पे ये मुख्यमंत्री नहीं थे, बाद में बने थे। तो ये कौन है आपके, ये हैं आपके बाबूलाल गौर जी। याद रखिएगा बाबूलाल गौर जी को वर्ष श्री की उपाधि मिली थी। इसके अलावा विधानसभा में मुझे उन्हें एक अवार्ड दिया गया था। तो बाबूलाल गौर ये कब बनते हैं, ये दो हजार चार पांच में जाके बनते हैं आपके सीएम, ठीक है, याद रखिएगा दो हजार चार पांच में जैसे ही आपकी उमा भारती जी बनती हैं फिर उनके बाद ये बनते हैं, ठीक है। तो बाबूलाल गौर दो हजार चार पांच में क्या बने थे, मुख्यमंत्री, इनको वर्षश्री की उपाधि मिली थी। तो ये चीजें आप याद रखिएगा। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए भी रखा है क्योंकि बाबूलाल गौर जी की अभी डेथ 2019 में ही हुई है, है ना, बहुत दूर नहीं है, अभी पास में ही है, तो इसलिए भी इनसे थोड़ा डिटेल वाले क्वेश्चन मैंने रख दिए हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
मालवा में गौरी वंश की स्थापना किसने की थी? Who establish the Gaur dynasty in Malwa? ठीक है, हम गौरी डायनेस्टी की बात कर रहे हैं, मालवा में किसने बसाया था? तो दिलावर खां, गौरी खां, होशंग शाह गौरी, मोहम्मद शाह गौरी और गयासुद्दीन गौरी। तो याद रखिएगा इसका आंसर है दिलावर गौरी खां। ठीक है, आपके जो दिलावर गौरी खां जिसका मूल नाम था हुसैन, मूल नाम था हुसैन, ठीक है, ये था मूल नाम। और जो मोहम्मद बिन तुगलक है, मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक ने हुसैन को, मतलब आपके दिलावर गौरी खां को क्या बनाया था? मालवा का गवर्नर बनाया था, मालवा का गवर्नर। तो जैसे ही तुगलक वंश का खात्मा होता है दिल्ली में, तो इधर आपके दिलावर गौरी खां क्या करते हैं, अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर लेते हैं। और मालवा में, फिर मालवा में क्या होता है, गौरी वंश की स्थापना होती है, गौरी वंश की स्थापना। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। मालवा में हो गए गौरी वंश, और फिर आपको ये होशंग शाह मिलेंगे, जिन्होंने मतलब होशंग शाह का आप मकबरा पढ़ते हैं, फिर जहाज आपका महल है, जो हिंडोला महल है, सारे महल पढ़ते हैं, ये सब गौर वंश से ही, आपके गौरी वंश से ही संबंधित है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। स्थापना किसने की थी, ये संस्थापक हैं आपके दिलावर गौरी खां। ठीक है, ये संस्थापक है। उसके अलावा हुसैन, इनका मूल नाम था मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे ये मालवा के गवर्नर बनते हैं, फिर अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर लेते हैं जैसे ही तुगलक वंश खत्म होता है दिल्ली में। तो ये याद रखिएगा मालवा से रिलेटेड। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? ठीक है, ये आपका सिंपल सा question, who was the first women chief minister of Madhya Pradesh? कौन थी ये? ये थी आपकी उमा भारती जी। ठीक है, याद रखिएगा उमा भारती जी कब बनी थी? तो ये बनी थी 2003 में। ज्यादा लंबे टाइम तक नहीं रहती है, एक ही साल रहती है, लेकिन पहली महिला मुख्यमंत्री होने का इन्हें दर्जा प्राप्त हुआ, उमा भारती जी। ठीक है, फिर जमुना देवी जी का याद रखिएगा, ये पहली महिला उप मुख्यमंत्री थी। ठीक है, उप मुख्यमंत्री, तो ये पहली महिला उप मुख्यमंत्री थी। तो उप मुख्यमंत्री पहले बन चुकी थी जमुना देवी जी, लेकिन मुख्यमंत्री उमा भारती जी बनी 2003 में। ठीक है, ये याद रखिएगा। सरला अग्रवाल जो है आपकी, मैं पहले भी बता चुकी हूँ, ये पहली महिला गवर्नर थी। निर्मला बूच मध्य प्रदेश की पहली महिला सचिव। ठीक है, तो ये रिवीजन करते चलिए, आगे देखते हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? What is the rank of Madhya Pradesh in the state ranking index for National Food Security Act? National Food Security Act, याद रखिएगा हम नेशनल फूड सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, उसके लिए केंद्र सरकार द्वारा क्या निकाला गया, रैंकिंग निकाली गई, राज्य रैंकिंग सूचकांक। उसमें याद रखिएगा मध्य प्रदेश की जो रैंकिंग है वो है छठवीं। ठीक है, मध्य प्रदेश छठवें नंबर पे है, निर्यात में पांचवें नंबर पे था, खाद्य सुरक्षा में छठवें नंबर पे है, ठीक है। फिर याद रखिए पहले नंबर पे कौन है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में रैंकिंग, फर्स्ट रैंकिंग में कौन सा राज्य है? ये है आपका ओडिशा, ठीक है। तो फर्स्ट रैंकिंग है ओडिशा। निर्यात वाले में पहला कौन था? तमिलनाडु, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश के किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में सर्वाधिक अविश्वास प्रस्ताव पारित किए गए थे? During the tenure of which chief minister of Madhya Pradesh the maximum number of no confidence motion were passed. हमने इसके पहले देखा था कि सबसे पहला किसके टाइम पे आया था, तो सबसे पहला जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है आपका, ठीक है, सबसे पहला अविश्वास प्रस्ताव किसके टाइम पे आया था? ये आया था कैलाश नाथ काटजू जी के टाइम पे। लाया कौन था? आपके विश्वनाथ यादव राव तामस्कर। इसका मैंने बोला था आप सिर्फ तामस्कर याद करिएगा, ठीक है, तामस्कर नमस्कार कर करके अविश्वास प्रस्ताव लाते थे काटजू जी के खिलाफ। फिर हमें बात करनी है सर्वाधिक अविश्वास प्रस्ताव किसके द्वारा लाया गया, किसके काल में आया था, तो ये आया था अर्जुन सिंह के टाइम पे। अर्जुन सिंह जब मुख्यमंत्री थे उनके टाइम पे सबसे ज्यादा अविश्वास प्रस्ताव आया था, ठीक है। लाया कौन था? ये लाया था सुंदर लाल पटवा, ठीक है। तो ये पटवा जी लाते थे। सबसे ज्यादा जो है आपके अर्जुन सिंह के टाइम पे अविश्वास प्रस्ताव आया है। लाने वाले कौन थे? सुंदरलाल पटवा जी। और पहली बार आया था कैलाशनाथ जी के टाइम पे, ये भी याद रखना है। सुंदरलाल पटवा जी से मैंने आपको बताया है क्या रिलेट करना है। इनके टाइम पे सेकंड और थर्ड टाइम क्या लगा था? राष्ट्रपति शासन। तो राष्ट्रपति शासन इन्हीं के टाइम पे लगा था। तो जब इनके टाइम पे राष्ट्रपति शासन लगवा देते थे तो ये क्या करते थे? अविश्वास प्रस्ताव बार बार लाते थे। तो ऐसे करके आप रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। श्यामाचरण शुक्ल जी का याद रखिएगा, इनके टाइम पे पहला राष्ट्रपति शासन आया था, ठीक है। श्यामाचरण शुक्ल जो आपका राष्ट्रपति शासन पहली बार इनके टाइम पे आया, ये रविशंकर शुक्ल जी के बेटे थे। सुंदरलाल पटवा जी के टाइम पे दूसरी और तीसरी बार राष्ट्रपति शासन आया। अर्जुन सिंह के टाइम पे सबसे ज्यादा अविश्वास प्रस्ताव आया, ठीक है। कैलाश नाथ जी के टाइम पे पहली बार अविश्वास प्रस्ताव आया। उमा भारती जी हम देख ही चुके हैं, पहली महिला मुख्यमंत्री। फिर अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति आइन उन मुल्क ने किस परमार शासक के साथ युद्ध किया? आइनुल, Alauddin Khilji commander Ain un Mulk fought with which Parmar ruler. याद रखिएगा हम यहाँ पे बात कर रहे हैं किसकी, अलाउद्दीन खिलजी की लड़ाई किससे, किस परमार शासक से हुई थी, ठीक है। तो उसका सेनापति आपका आइन आइन उन मुल्क हो गया। ये थे आपके महलक देव, ठीक है। महलक देव की लड़ाई हुई थी, महलक देव वर्सेस आपके आइन उन मुल्क।
और इसमें जीता कौन था? आइनुल मुल्क। और ये महलक देव जो थे, ये आपके अंतिम परमार शासक थे। यहाँ से फिर क्या होता है, ये हार जाते हैं और यहीं से परमार वंश का जो होता है वो खात्मा हो जाता है, ठीक है। तो ये अंतिम परमार शासक थे आपके महलक देव। याद करने के लिए आप ट्रिक क्या बना सकते हैं कि परमार शासकों का एक महल था, परमार शासकों का एक महल था, तो महलक देव। महल किसका बना हुआ था? आईने का। आईने मतलब आपका मिरर, मिरर की बात करें, ठीक है, आईने का बना हुआ था, मतलब आइनुल मुल्क। और इस आईने के महल को तोड़ा किसने था? तो वो तोड़ा था अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है, अलाउद्दीन ने। तो ऐसे आप करके ट्रिक बना सकते हैं कि परमार शासकों का एक महल था, किसका महल था? आईने का, ठीक है, कांच का बना हुआ महल था आईने का, तोड़ा किसने था? आइनुल मुल्क ने। ये आपके अंतिम परमार शासक थे महलक देव, ठीक है। सबसे फेमस कौन से थे? राजा भोज, ये आपको पता ही है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री बुलडोजर के नाम से प्रसिद्ध थे? Which of the following Madhya Pradesh chief minister was famous as bulldozer? तो ये बुलडोजर किसको बोलते थे? तो याद रखिएगा बुलडोजर में भी बा लगा हुआ है और यहाँ पे भी बा लगा हुआ है। तो ये आपके बाबूलाल गौर जी जो थे वो थे बुलडोजर, ठीक है। बाबूलाल गौर का भी मैंने क्या बताया, इनको मिला था वर्ष श्री का सम्मान, ठीक है। ये मुख्यमंत्री कब बने थे? ये बने थे दो हजार चार पांच में, ठीक है। तो दो हजार चार पांच में ये मुख्यमंत्री बने थे उमा भारती जी के जस्ट बाद, तो ये भी याद रखना है। आगे देखते हैं, राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान में देश की पहली अंडरग्राउंड लेबोरेटरी कहां बनाई जा रही है? Where is the country's first underground laboratory being built in the National Institute of High Security Animal Disease? ये आपका एक तो इंस्टीट्यूट है, है ना, संस्थान है, कौन सा? राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान। ये कहाँ पे है? ये आपको मिलेगा भोपाल में। और यहीं पे हम बना रहे हैं पहली अंडरग्राउंड लेबोरेटरी, ठीक है। तो ये दोनों आपके अलग-अलग क्वेश्चन भी हो सकते हैं कि अंडरग्राउंड लेबोरेटरी कहाँ बना रहा है? भोपाल में। फिर आपकी राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान जो आपका National Institute of High Security Animal Disease, ये कहाँ है? भोपाल में। तो यहीं पे हम बनाना है लेबोरेटरी अंडरग्राउंड। तो यहाँ पे जो अंडरग्राउंड लेबोरेटरी बना रहे हैं ये काम क्या करेगा? जैसे आपका हो गया निपाह वायरस, ठीक है, इबोला वायरस, जो आपके बहुत खतरनाक खतरनाक वायरस है। उसके अलावा आपकी हो गई जीन एडिटिंग, ठीक है, जीनोम सीक्वेंसिंग, ये सारी जो चीजें हैं यहाँ पे परफॉर्म की जाएंगी। मतलब यहाँ पे हम इन चीजों पे क्या करेंगे, रिसर्च करेंगे। इसीलिए हम अंडरग्राउंड बना रहे हैं जिससे क्या हो, खतरा नहीं हो उस वायरस के बाहर आने का, ठीक है। तो ये हम रिसर्च करेंगे, इसमें जीन एडिटिंग करेंगे, जीनोम सीक्वेंसिंग करेंगे, ये सारी चीजें हम इस अंडरग्राउंड लेबोरेटरी में परफॉर्म करेंगे। बना कहाँ पे रहे हैं? भोपाल में। भोपाल में कहाँ? राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान में, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं।
मध्य प्रदेश के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे? Who was the first non Congress chief minister of Madhya Pradesh? ठीक है, तो पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे? याद रखिएगा 1975 में जब लगती है इमरजेंसी तो 1977 में जाके होते हैं इलेक्शन, और इस इलेक्शन में पहली बार केंद्र में और राज्यों में, ठीक है, राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकार बनती है। ठीक है, गैर कांग्रेसी सरकार बनती है। तो मध्य प्रदेश में भी उसी टाइम पे 1977 में ही पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी, जिसके जो मुख्यमंत्री बने वो थे आपके कैलाश चंद्र जोशी जी। ठीक है, तो जोशी जी जोश जोश में बिल्कुल गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बनते हैं पहली बार। इतना जोश आया, उन, मतलब उनका जोश इतना था कि उन्होंने कांग्रेस को हटा के पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनाई मध्य प्रदेश में। याद करने के लिए या, मतलब कैसे आप रिलेट करेंगे, 1975 में इमरजेंसी के बाद जब इलेक्शन होता है तो सेंट्रल और स्टेट सब में गैर कांग्रेसी आपकी आती है सरकार। ठीक है, जनसंघ जिसका नाम रहता है, उसके बाद फिर आगे चल के वही बीजेपी बनती है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कहां मध्य प्रदेश दिवस मनाया गया? Where among the following was Madhya Pradesh day celebrated? इनमें से कहां मध्य प्रदेश दिवस सेलिब्रेट किया गया? स्विट्जरलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस और इटली। याद रखिएगा मध्य प्रदेश दिवस मनाया गया फ्रांस की राजधानी पेरिस में। मतलब मध्य प्रदेश वालों के लिए तो बहुत बड़ी बात हो गई कि पेरिस में जाके मध्य प्रदेश डे मनाया जा रहा है। सीधी बात है, इसमें मध्य प्रदेश का टूरिज्म हो गया, उसके अलावा जो पेरिस की गवर्नमेंट है, फिर भारतीय दूतावास जो आपका इंडियन एम्बेसी है, सबका रहा होगा साथ, लेकिन फिर भी मध्य प्रदेश डे पेरिस में जाके बनाना मतलब बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए मैंने ये क्वेश्चन रखा है कि ये आप जानना चाहिए आपको कि ऐसा कुछ भी हुआ है पेरिस में जाके। ठीक है, मध्य प्रदेश दिवस। फिर किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में सुभाष यादव उप मुख्यमंत्री बनाए गए थे? During the tenure of which chief minister Subhash Yadav was made the deputy chief minister? Subhash Yadav deputy chief minister किसके टाइम पे बने थे? तो याद रखिएगा ये थे आपके दिग्विजय सिंह। आगे देखते हैं, नीति आयोग द्वारा जारी state energy and climate index में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? What is the position of Madhya Pradesh in the state energy and climate index release by NITI Aayog? अब नीति आयोग रिलीज करती है तो आपके आयोग वाले से भी क्वेश्चन आ सकता है, करंट से भी रिलेट कर सकता है और मध्य प्रदेश से भी रिलेट कर सकता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया ये। तो याद रखिएगा नीति आयोग द्वारा जारी state energy and climate index में मध्य प्रदेश का स्थान है 19वां। टोटल 20 राज्यों में से उन्नीसवां सेकंड लास्ट स्थान आया है मध्य प्रदेश का। मतलब बहुत ही गंदी स्थिति है। अब सोचिए सेकंड लास्ट आया है सारे, इसके बाद सिर्फ़ छत्तीसगढ़ ही आया है। तो याद रखिएगा एमपी जो है वो सेकंड लास्ट है, उन्नीसवां स्थान है। सबसे मतलब गिरी हुई हालत है स्टेट एनर्जी और क्लाइमेट इंडेक्स में, ठीक है? तो अभी हमें बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है आपके मध्य प्रदेश सरकार को। अभी हमने जो पढ़ा कि जो एक्सपोर्ट निर्यात वाला था, निर्यात वाले में हमारी पांचवी रैंक है। निर्यात में हमने फिर भी बारह से पाँच काफ़ी ग्रो कर लिया है, ठीक है? उसके अलावा जो आपका सुशासन है मतलब गुड गवर्नेंस की बात करें अगर तो गुड गवर्नेंस में भी हमारी मतलब ग्रुप बी में फ़र्स्ट रैंक है है ना? इसमें भी हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। उसके अलावा हमने जो खाद्य सुरक्षा का एक अभी निकाला, ठीक है? खाद्य सुरक्षा वाला किया तो खाद्य सुरक्षा में भी फ़ूड सिक्योरिटी में भी हमारी छठवीं रैंक है तो इसमें भी ठीक ही ठाक ही है। लेकिन हम स्टेट एनर्जी और क्लाइमेट के लिए इतना अच्छा कुछ काम नहीं कर रहे हैं, इसमें हमारी नाइनटीन्थ रैंक है, ये याद रखिएगा, ठीक है? ये आपके सारे हमने रिलेट कर दिए एक साथ। आगे देखते हैं। निम्न में से मध्य प्रदेश का कौन सा मुख्यमंत्री सर्वाधिक समय तक लोकसभा का सदस्य रहा है? Which of the following chief minister of Madhya Pradesh has been member of the Lok Sabha for the longest period तो ऐसा मुख्यमंत्री कौन सा है जो लोकसभा का सबसे ज़्यादा टाइम तक क्या रहा है, सदस्य रहा है? याद रखिएगा, ये हैं आपके कमलनाथ जी। कमलनाथ जी नौ बार लोकसभा सदस्य रहे हैं। मतलब अपनी सीट से लगातार नौ बार जीते हैं, ठीक है? नौ बार लोकसभा सदस्य रहे हैं कमलनाथ जी। उसके बाद इन्होंने इनको मौका मिला मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनने का, जो कि उनसे धोखे से छीन लिया गया, ठीक है? तो ये आपके कमलनाथ जी सबसे ज़्यादा टाइम तक थे, जितने भी आप मुख्यमंत्री बनेंगे, सबसे ज़्यादा मतलब देखेंगे, सबसे ज़्यादा समय तक आपके कमलनाथ जी जो थे, वो लोकसभा के सदस्य मिलेंगे, ठीक है? सबसे ज़्यादा नौ बार ये जीते हैं। फिर उसके बाद अभी जाके ये मुख्यमंत्री बने मध्य प्रदेश के। नेक्स्ट देखते हैं, किस कलचुरी राजा ने राजा भोज को पराजित किया था? Which Kalachuri king defeated Raja Bhoj? Yuvraj Dev Gangey Dev Laxmikar Devraj प्रथम। याद रखिएगा, ये लक्ष्मीकर्ण जी ने जो है, ये राजा भोज को हराया था। और राजा भोज की मृत्यु भी इसी आक्रमण में हुई थी, ठीक है? तो राजा भोज को हराया था और इसके साथ ही पूरी की पूरी धार नगरी को क्या कर दिया था? नष्ट कर दिया था, ठीक है? याद रखिएगा कि राजा भोज ने ही स्टार्ट किया था मतलब उंगली किसने की थी? तो राजा भोज ने किया था। राजा भोज ने किसको हराया था? गांगेय देव को, ठीक है? तो राजा भोज ने पहले हराया गांगेय देव को, फिर उसका बदला दिया लक्ष्मीकर्ण ने, फिर राजा भोज को हराया, ठीक है? किससे थे ये? आपके कलचुरी वंश से, कलचुरी वंश।
आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने के दौरान मुख्यमंत्री पद पर कौन थे? Who was on the post of chief minister during the implementation of Panchayati Raj system in Madhya Pradesh? याद रखिएगा, अभी मैंने आपको बताया कि जो दिग्विजय सिंह थे वो 1993 में क्या थे, मुख्यमंत्री बने थे। और आपको पता है कि पंचायती राज व्यवस्था का जो एक्ट है 1992 में पास हुआ, 1993 में हमने इम्प्लीमेंटेशन किया और मध्य प्रदेश जो है, मध्य प्रदेश पहला स्टेट था जिसने इसको इम्प्लीमेंट किया। तो सबसे पहले हमने इस एक्ट को इम्प्लीमेंट किया था मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो पूरे भारत में पहला राज्य था मध्य प्रदेश। इस टाइम पे मुख्यमंत्री कौन थे? तो अपने दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री थे। इसके अलावा ये भी याद रखिएगा कि जब हम 2000 में अलग होते हैं छत्तीसगढ़ से, तो इस टाइम पे भी आपको मुख्यमंत्री कौन मिलेंगे? दिग्विजय सिंह ही मिलेंगे। तो ये दोनों चीजें रिलेट रखिएगा, पंचायती राज व्यवस्था भी दिग्विजय सिंह के टाइम पे आई, छत्तीसगढ़ का विभाजन भी दिग्विजय सिंह के टाइम पे हुआ, ठीक है। चलिए, अभी मैंने बताया आपको कि दो जो उप मुख्यमंत्री थे, सुभाष यादव और आपकी जमुना देवी, वो भी दिग्विजय सिंह के टाइम पे ही थी। दिग्विजय सिंह आए कहाँ थे? लोकसभा की अपनी सीट त्याग के आए थे, ठीक है, मुख्यमंत्री बनने के लिए 1993 में। तो आज के लिए बस इतना ही। अभी मैंने जितनी भी चीजें आपको बताई मुख्यमंत्री से रिलेटेड स्पेशली, पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कैलाश चंद्र जोशी, फिर उमा भारती पहली मुख्यमंत्री महिला, आपकी जमुना देवी पहली उप मुख्यमंत्री महिला, फिर सुभाष यादव उप आपके उप मुख्यमंत्री बने थे दिग्विजय सिंह के टाइम पे। सबसे लंबे काम कार्यकाल किस लोकसभा में किसका था? कमलनाथ जी का था। फिर सुंदरलाल पटवा जी के टाइम पे सेकंड और थर्ड टाइम राष्ट्रपति शासन आया। कैलाशनाथ जी के टाइम पे पहली बार अविश्वास प्रस्ताव आया। सबसे ज्यादा अविश्वास प्रस्ताव अर्जुन सिंह के टाइम पे आया। फिर श्यामाचरण शुक्ला जी, तो श्यामाचरण शुक्ल जी के टाइम पे पहली बार राष्ट्रपति शासन आया। इतनी सारी चीजें हम देख चुके हैं। और उसके अलावा हमने आपके सूचकांक भी देखे हैं, निर्यात सूचकांक, ठीक है, सुशासन, फिर उसके अलावा क्लाइमेट चेंज, ग्रीन एनर्जी, खाद्य वाला, तो सारी चीजें बस आप एक बार रिवीजन करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में बैठ जाएंगी बहुत अच्छे से। तो बस ऐसे ही रिवीजन करते चलिए, हमारे साथ पढ़ते चलिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, सब्सक्राइब करवाइए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.